यह कहानी दिल्ही विश्वविद्यालय के कॉलेज कैंपस में हुई घटना के बारे में है। मानो या ना मानो, लेकिन इस कंपास में मुझे भूत प्रेत होने के कई सारे किस्से सुन को मिल रहे हैं। इसी ही एक घाटा के बारे में मैं आज आपको बताता हूं। कॉलेज हॉस्टल के रूम नंबर इक्यानवे के एक छात्र निकुंज बताते हैं कि कुछ दिन पहले एक रात को जब मैं सो रहा था तो अचानक जोर से भयानक आवाजें सुनाई देने लगी और उसी आवाज के कारण मैं जाग उठा और मैंने अपने चारों ओर देखा, लेकिन कुछ नहीं था। मुझे लगा कि हवा के कारण खिड़की या दरवाजा आवाज कर रहे हैं। वहीं पर मुझे रूम में किसी के चलने की आवाज सुनाई दी और साथ में यह भी महसूस हुआ कि कोई अपने नाखून खिड़की पे घिस रहा है। जब मैंने दूसरे दिन यह बात की जांच करवाई तो मालूम पड़ा कि नौ साल पहले एक छात्र अरुण ने आत्महत्या की थी और तब से लेकर आज तक उसकी आत्मा इसी रूम में गुम रही है और इस बात की पुष्टि कई छात्रों ने की है। ऐसी ही एक दूसरी घटना, यह घटना सन उन्नीस सौ अट्ठानवे की उसी हॉस्टल की है और यह बात की जानकारी उसी कॉलेज के एक ग्रुप ने बताई थी। अभिजीत करके एक विद्यार्थी उसे एक कुत्ते को अपने रूम में पाल रखा था, लेकिन कुछ कारण से उस कुत्ते की मौत हो गई ही। अभिजीत उस कुत्ते को लेकर पास के जंगल में दफनाने के लिए गया या वापस आकर अपने रूम में जाकर सो गया या फिर कभी उठा ही नहीं। अभिजीत की मौत कैसे हुई वो आज भी के रहस्य है। ऐसी ही रहस्यमय घटना के कारण उस कॉलेज के छात्रों में डर बैठ गया है और ऐसी ही सत्य घटनाएं उस कॉलेज में बार बार होती रहती है। दिल्ली विश्वविद्यालय के उत्तर दिशा की ओर करीबन दो किलोमीटर दूर इंद्रप्रस्थ एक लेडीज कॉलेज है। कुछ समय पहले कॉलेज की एक विद्यार्थिनी सोनल मजाक मजाक में आत्माओं को बुलाती है। सिक्के के जरिए वो आत्मा आ तो जाती है, लेकिन दो तीन दिन तक वो आत्मा रूम से निकलने का नाम नहीं लेती। सोनल के कारण वो आत्मा कई छात्रों को हैरान परेशान करती है। बाद में सोनल उस आत्मा से माफी मांगती है कि वो वहां से चली जाए। माफी मांगने के दो दिन बाद वो आत्मा वहीं से खुद वापस चली जाती है, लेकिन सोनल की हरकत के कारण उसे कॉलेज से निकला दिया जाता है। ऐसे ही जो लोग रात को देर तक पढ़ाई करते हैं उसे कभी न कभी भूतों का सामना करना ही पड़ता है। उन सभी को ऐसी ही अदृश्य शक्ति के होने का एहसास होता रहता है।